खूंटीजिले अंतर्गत नशीले पदार्थों का कारोबार व उत्पादन करने वाले लोगों के विरुद्ध कार्रवाई करने का उपायुक्त ने दिया निर्देश। नमस्कार, आप देख रहे हैं the JHAR news और मैं हूं गुंजन कुमार। बताते चले कि खूंटीजिले अंतर्गत मादक द्रव्य पदार्थों के नियंत्रण हेतु आज उपायुक्त ने एक विशेष बैठक बुलाई और इस बैठक में एनसी कोड से संबंधित सभी अधिकारियों द्वारा प्रतिवेदन भी प्रस्तुत की गई, जहां इस प्रतिवेदन पर समीक्षा की गई। समीक्षात्मक बैठक के दौरान उपायुक्त ने संबंधित विभाग के अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि जिस भी तरीके से खूंटीजिले अंतर्गत मादक पदार्थों का कारोबार चल रहा है या फिर उत्पादन हो रहा है, उसे अभियान चलाकर खत्म किया जाए। इस दौरान संबंधित थाना के थाना प्रभारी, अंचल अधिकारी से समन्वय बनाकर कार्य करें ताकि इस प्रकार के कार्यों को यानी नशीले पदार्थ के कारोबारियों को और कारोबार को रोका जाए। इसके अलावा खूंटीजिले अंतर्गत जिस प्रकार से अवैध तरीके से अफीम की खेती की जाती है, उसे लेकर भी उपायुक्त ने आज विभाग के पदाधिकारियों को निर्देश दिया कि इस प्रकार की खेती को रोके, इसके लिए हर संभव प्रयास करें ताकि इस प्रकार की खेती न हो पाए। उपायुक्त ने विभाग के अधिकारियों को निर्देश देते हुए ये बताया कि अफीम की खेती संभावित अवधि अक्टूबर से दिसंबर तक के लिए विशेष कार्य योजना तैयार करें और इस दौरान अफीम का बीज सप्लाई करने वाले लोगों पर नज़र रखें और विशेषकर जिले के सीमा पर निगरानी करें ताकि ऐसे कारोबार को रोका जाए और कारोबारियों को सख्त से सख्त सजा दिया जा सके। avaidh afim ki kheti के विरुद्ध अभियान चलाने के क्रम में वैकल्पिक कृषि को बढ़ावा देने का भी उन्होंने बात कहा। उन्होंने बताया कि वैकल्पिक खेती को बढ़ावा देने के उद्देश्य से सभी अंचल अधिकारी, ग्राम प्रधान एवं मुखिया के उपस्थिति में ग्राम सभा की बैठक कर लोगों को जागरूक करें। आगामी पंद्रह दिन के अंदर सभी प्रखंड में बैठक आयोजित कर संबंधित अधिकारी जानकारी उपलब्ध कराएंगे। इसके साथ ही उपायुक्त ने उत्पाद विभाग, शिक्षा विभाग, स्वास्थ्य विभाग, कृषि विभाग एवं अन्य सभी विभागों को आपसी समन्वय बनाते हुए इस विषय पर कार्य करने के निर्देश दिए। इसके साथ ही उन्होंने वैकल्पिक खेती के तौर पर ड्रैगन फ्रूट, इमली, geranium, jackfruit, sweet corn, lemon grass आदि की उन्नत खेती के लिए लोगों को जागरूक करने का भी निर्देश दिया।